लेकिन अभी तो अपन ज्ञान की गंगा में गोते लगा रहे हैं तो इस तरह की बातें भी चलती रहेंगी और पढ़ाई भी होती रहेगी, है कि नहीं? आ जाओ बेटा। कल हम उपाधियों का अंत कर चुके थे और आज हम अपने जीवन का सबसे बड़ा आर्टिकल कहते हैं कि ये दौलत भी ले लो, ये शोहरत भी ले तो ले लो, मुझको लौटा दो बस वो बचपन का सावन, वो कागज़ की कश्ती और वो बारिश की बूंदें। मेरे प्यारे साथियों, जो indian polity जानते हैं, वो indian polity जानने वाले कहते हैं कि हमसे सब कुछ ले लो, हमें केवल चार आर्टिकल दे दो। और वो चार आर्टिकल कौन से हैं? वो चार आर्टिकल हैं आर्टिकल 19, आर्टिकल 21, आर्टिकल 32 और आर्टिकल 13। ये केवल चार आर्टिकल हैं। अगर किसी व्यक्ति के पास में ये चार आर्टिकल हैं, कौन-कौन से? 13 नंबर, 19 नंबर, 21 नंबर और 32 नंबर, तो वो इस देश में क्या, वो दुनिया के कहीं पर भी अपना जीवन प्रॉपर तरीके से काट सकता है, उसे किसी की सहायता की जरूरत नहीं है। फिर मतलब ईश्वर आकर के खुद आपसे पूछे कि नहीं नहीं, मैं तो केवल आपको तीन ही अधिकार दूँगा, तो फिर आप उनसे कहिए कि एक काम करिए, आप आर्टिकल 19 भी ले लीजिए, मुझे केवल एक आर्टिकल, मतलब तीन आर्टिकल दे दीजिए। कौन कौन से? 13 नंबर दे दीजिए, 19 नंबर तो 13 नंबर दे दीजिए, 21 नंबर दे दीजिए, 32 नंबर दे दीजिए। फिर आपसे पूछा जाए कि नहीं बेटा, अब आपके लिए आर्टिकल की सीमाएँ समाप्त होती हैं, उसके बाद आपसे कहा जा रहा है कि अब आपको केवल दो ही ऑप्शंस मिल सकते हैं, तो बताइए कौन सा लेना चाहेंगे। तो फिर आप मांगेंगे कि मुझे आर्टिकल 21 और आर्टिकल 32 दे दीजिए, मुझसे 13 भी ले लीजिए। फिर भी आपसे पूछा जाए कि नहीं, आपको केवल एक ही आर्टिकल मिल सकता है, तब आप कहेंगे कि मुझे केवल आर्टिकल 21 दे दीजिए। तो अब आप सोच के देखिए कि कितना बड़ा आर्टिकल है 21 नंबर आर्टिकल, जिसको हम केवल एक लाइन में पढ़ते हैं, और वो लाइन कितनी है? वो लाइन केवल इतनी है कि मुझे जीने का अधिकार दे दो, मुझे बस जीने दो, है ना। I can't breathe, I want to live. ठीक है, तो बस मुझे जीने का अधिकार दे दो, मैं बाकी सब कर लूँगा। आ गई बात समझ में? ये है मेरे प्यारे साथियों आर्टिकल 21। तो आज का सेशन बड़ा अच्छा होने वाला है। यूपीएससी बोर्ड से फोन आया था अनअकैडमी की तरफ से, ऐसा हो सकता है क्या? सचिन फर्जी है भाई। अनअकैडमी जब भी फोन करेगी आपको, कुछ भी करे, अनअकैडमी का केवल एक ही तरीका है, और मैं आपको मल्टीपल टाइम, देखिए आजकल हमारे नाम पर बहुत कुछ होता है, है ना, हमारे देश में बहुत कुछ होता है।
क्या क्या होता है मैं आपको बता दूँ कि आ, मतलब आ, क्या बता रहा था मैं आपको, मैं कुछ बता रहा था, मैं भूल ही गया। अनअकैडमी से कॉल, हाँ, तो अनअकैडमी से कॉल के नाम पर जब कुछ आया, क्योंकि दूसरा मैसेज भी मेरे पास इसी तरह का आया कि क्या ऐसा सच है, कोई कोई क्वेरी कर रहा है कि सर ये बात सच है क्या, क्योंकि आजकल सच्चाई परखने के लिए ज्यादा कॉल चल रहे हैं। तो जनाब अनअकैडमी से अगर कॉल आएगा ना, तो केवल आपको अपने एप्लीकेशन के माध्यम से ही सारे काम करने की वो कहेंगे, और हमारा एप्लीकेशन प्ले स्टोर पर उपलब्ध है, मिलियंस में उसके सब्सक्राइबर हैं, तो ही आप उस कार्य को आगे करिएगा, अदरवाइज उन्हें माफ कर दीजिएगा, कह दीजिएगा मैं पढ़ा लिखा आदमी हूं, मेरे टीचर ने मुझे बताया हुआ है, वही सब मुझे करना है, ठीक है। फिर भी कोई मुसीबत आए तो मैंने मेरा टेलीग्राम चैनल दिया हुआ है, इसके कॉन्टैक्ट में, कॉन्टैक्ट डिटेल में मेरे खुद की तरफ से कॉन्टैक्ट नंबर दिए हुए हैं, आप उन पर संपर्क कर लीजिएगा, वहाँ से आपकी क्लैरिटी क्लियर हो जाएगी, वो हमारी तरफ से उपलब्ध कराया हुआ है। डन। चलो अब सुनो आगे। तो चले आज साथियों स्वतंत्रता प्राप्त करते हैं। बहुत ही खुश, खुशी का दिन है कि आज हमें स्वतंत्रता मिलने वाली है। सही मायने में पूछिए तो ये वो आर्टिकल है जिन्हें पढ़ा करके ऐसा लगता है कि जीवन धन्य हो गया, मतलब पूरी पॉलिटी कोई मुझसे ले ले और मुझे केवल ये तीन आर्टिकल पढ़ाने का मौका दे दे, केवल तीन या चार आर्टिकल जो ये है ना, तो बस मैं अपना पूरा जीवन सफल समझूँगा, समझूँगा कि मेरी पॉलिटी पूरी हो गई। इतने गंभीर आर्टिकल हैं ये। अब आप पूछेंगे सर माहौल तो आपने ठीक ठाक बना दिया, अब थोड़ा सा बता भी दो कि इसमें ऐसा क्या है। मेरे प्यारे साथियों, इसमें सबसे पहला आर्टिकल जिसकी वजह से इस देश में सबसे ज्यादा मुसीबत छिड़ी हुई है, और वो है freedom of expression, freedom of speech and expression, जिसकी वजह से अक्सर विद्यार्थी लोग कंफ्यूज होते हैं और इस देश के अधिकांश लोग कंफ्यूज होते हैं। वो ये कहते हैं कि ओ my God, मेरे तो मूल अधिकार हैं, मेरे तो मूल अधिकार हैं कि मुझे बोलने का और मुझे अभिव्यक्ति का आधार मिलना चाहिए, फिर ये सरकार मुझे बोलने क्यों नहीं देती, है ना। मतलब एक जबरदस्त पॉइंट है। कई बार ऐसा होता है कि हम में से बहुत सारे लोग आधा अधूरा आर्टिकल पढ़ के चले जाते हैं। जैसे कल मैंने आर्टिकल 15 पढ़ाया, <clears throat> जब पूरा पढ़ाया तो समझ में आया कि यार रिजर्वेशन तो जो है हमारा मतलब मूल राइट है, है ना। लेकिन अब भाई कुछ विद्यार्थी फिर वही यार बफर बफर लिख रहे हैं, क्या मैं आपको सही से सुनाई और दिखाई पड़ रहा हूं? यार रिदम मत तोड़ा करो यार, फील चली जाती है। क्या मैं आपको सही से सुनाई दिखाई पड़ रहा हूं? पचानवे परसेंट लोगों को सही से सुनाई दिखाई पड़ रहा हूं, बाकियों का इंटरनेट खत्म हो गया है, कृपया करके वो अपना इंटरनेट अपडेट कर लें। तो साहब हमारी सबसे बड़ी लड़ाई और मुसीबत यहीं पे शुरू होती है कि सर मेरे देश में मुझे बोलने की आजादी नहीं मिल रही, मेरे मन में आएगा मैं वो करूँगा, मेरे मन में आएगा मैं सरकार को गाली दूँगा, मेरे मन में आएगा मैं भला बुरा लिखूँगा, मैं कहूँगा कि फलाना नेता राष्ट्रद्रोही है, फलाना नेता राष्ट्र प्रेमी है, इसे पाकिस्तान भेज दो, इसे हिंदुस्तान भेज दो, मैं मन में आएगा मेरा मूल अधिकार है। मुसीबत है। हमारे यहाँ कहते हैं कि आधा नॉलेज जो होता है ना वो सबका जीवन नाश करने के लिए होता है, है ना। तो मतलब ये वो वाली स्थिति है कि जो आपका जो अर्ध ज्ञान है वो बहुत बड़ी मुसीबत है दुनिया के लिए। ज्ञान हो तो पूर्ण हो, अदरवाइज ज्ञान हो ना हो, है ना। देना हो अगर तो पूरा दो।
तो भैया बात ऐसी है कि ज्ञान की बात यहाँ पर केवल छह पॉइंटों में नहीं समझी जा सकती कि आर्टिकल 19 कहता है कि बोलने का अधिकार है, दूसरा आर्टिकल कहता है असेंबली का अधिकार, यानी कि हम कहीं पर भी इकट्ठे हो सकते हैं। फिर सरकार ने, जैसे आपको मैं बताऊँ कि आप में से कईयों के दिमाग में यह ख्याल आता होगा, सर आए दिन मेरे मूल अधिकार का उल्लंघन होता है, क्यों? क्योंकि सर यह कह दिया जाता है कि आज धारा एक लग गई है, धारा एक लगते ही फिर मुझसे कह दिया जाता है कि पाँच और पाँच से ज्यादा लोग एकत्रित नहीं हो सकते। सर मेरे लिए असेंबली का अधिकार मेरा मूल अधिकार है, मैं जाऊँ फिर मैं जाऊँ फिर सुप्रीम कोर्ट सीधा आर्टिकल 32 लगा करके, मेरी तो आपने पूरी पूरी फ्रीडम को छीन लिया है। फिर sir to form association, associations बनाने के नाम पर सर मैं अगर कोई पॉलिटिकल पार्टी बना लेता हूँ, क्या दिक्कत है अगर मैं अपने देश में रहते हुए एक ऐसा संगठन बना लूँ जो कि मांग करता हो आजादी की, हाँ जो मांग करता हो आजादी की कि भाई हमको चाहिए आजादी, और ऐसा कोई मैं आर्ट वो बना लूँ सर, मैं बनाना चाहता हूँ, बहुत सही है। और सर सरकार जो है फिर पकड़ के ले जाती है, अंदर डाल देती है। बिल्कुल, कोई लोग कह रहे हैं कि सर नागालैंड दे दो, कोई कह रहा है मुझे टिपरा लैंड दे दो, कोई कह रहा है बोडो लैंड दे दो, हैं सर एक मूवमेंट चलाना चाहता हूँ मैं, और वो मूवमेंट ऐसा होगा कि मुझे एक ऐसा आंदोलन चलाना है कि ये सरकार को नेस्तनाबूद करना है, मुझे एक ऐसा आंदोलन चलाना है, क्यों कराना है मुझे नहीं पता, बस चलाना है मुझे। मुझे मूवमेंट का अधिकार सरकार ने दिया हुआ है, फिर सरकार मूवमेंट के नाम पर लाठियाँ क्यों भांजती है, हैं? जब भी कोई आंदोलन होता है सरकार फिर लाठी भाटा जंग क्यों कर देती है? सरकार निहत्ती भीड़ के ऊपर गोलियाँ क्यों चला देती है? भाई ये वो क्वेश्चंस हैं जो अगर आपके दिमाग में आज तक नहीं आए हैं तो आने चाहिए, क्योंकि मैं यहाँ से आगे की बात बता रहा हूँ आपको। ये तो मूल अधिकार है, अगर ये भी नहीं पता है तो दिक्कत है। लेकिन बड़ा सवाल ये है कि भाई मेरे मूल अधिकार हैं, उसमें दिया हुआ है कि मैं कहीं भी कुछ भी बोल सकता हूँ, लिख सकता हूँ, पढ़ सकता हूँ, मैं कहीं भी एकत्रित हो सकता हूँ, मैं कहीं पर भी कैसा संगठन भी बना सकता हूँ, मैं कहीं पर भी आ जा सकता हूँ, मैं इस देश में कहीं भी रह सकता हूँ। अच्छा, 2019 से पहले मैं जम्मू कश्मीर में नहीं रह सकता सर जाकर के घर बनाने के लिए। मैं वहाँ जाकर के रहना चाहता हूँ तो मुझे वहाँ पर एक मतलब बाहरी की तरह ही देखा जाएगा, आउटसाइडर ही ट्रीट किया जाएगा। और तो छोड़िए सर, मैं अरुणाचल प्रदेश में तो जा ही नहीं सकता। आप कह रहे हो रिजाइड एंड सेटल, वहाँ निवास और बसने की बात तो छोड़ो, मैं एंट्री नहीं कर सकता। मैं नागालैंड में एंट्री नहीं कर सकता, मैं मेघालय में एंट्री नहीं कर सकता, मैं बोडोलैंड में एंट्री नहीं कर सकता, और आप कह रहे हो कि मैं रिजाइड एंड सेटल कर सकता हूँ। आज भी ऐसा अफस्पा नहीं, इनर लाइन परमिट है वहाँ। वहाँ जाने से पहले आपको वहाँ की सरकार से परमिशन लेनी पड़ती है, इनर लाइन परमिट, आईएलपी बोलते हैं उसे। आ गई बात समझ में? इवन उत्तराखंड के भी तीन जिलों में है आईएलपी, वहाँ के जिले तो मांग कर रहे हैं कि भैया हटाइए इसे। हम लोगों को पढ़ाया केवल जम्मू कश्मीर जाता है कि जम्मू कश्मीर में ऐसा है कि आप जाकर के नहीं बस सकते, आप इन राज्यों में भी जाके नहीं बस सकते, आप यहाँ पर भी जमीन नहीं खरीद सकते।
क्लियर? फिर बोले सर ये ये तो आर्टिकल है पूरा पूरा मेरे मूल अधिकारों का उल्लंघन हो रहा है, ये तो बिल्कुल गलत बात है। <laughs> एक बच्चे ने तो लिख भी दिया गलत बात है ये तो। अभी समझेंगे, रुक जाइए, पहले आपके अंदर गुस्सा तो आने तो तभी तो मजा आएगा। जब तक आपके अंदर गुस्सा नहीं आएगा तब तक मजा कैसे आएगा? आपको फील आनी चाहिए ना कि भाई आर्टिकल अब तक जो पढ़ा है वो अधूरा पढ़ा है। फिर profession, occupation, trade and business. Sir पेशा, व्यवसाय, व्यापार और ये सब करने की मुझे छूट है। तो जब मुझे छूट है सारी चीजें करने की, तो फिर सर एक बात बताओ, क्या सर मुझे एक बात बताओ कि मैं जो हूं वो आतंकवादी बनना चाहता हूं, क्यों, क्या दिक्कत है सर? मेरा मूल अधिकार है कि मैं आतंकवादी बनूं, क्या दिक्कत है? मैं अफीम बेचूं, खुले में कच्ची दारू बेचूं, हैं, मैं कुछ भी करूं सर। व्यापार की बात कर रहे हो, मैं मतलब बच्चों का व्यापार करूं, मैं महिलाओं का व्यापार करूं, क्या दिक्कत है? मैं कोई सा भी ऑक्यूपेशन करूं सर, इसमें आपको क्या दिक्कत है? ये तो होना ही नहीं चाहिए, मेरे मूल अधिकार है। क्या बात आपको समझ पा रहे हैं आप लोग? गहरी बात है ये। मैं कुछ भी करूं भाई, मैं मेरी मर्जी, मेरा मूल अधिकार है, आपको क्या दिक्कत है? हैं? मैं रेमडेसिविर का इंजेक्शन जो है चालीस हजार में बेचूं कि उसमें पानी भर के बेचूं, <laughs> मेरा मूल अधिकार है। और अगर आपने ज्यादा दिक्कत करी ना सर, तो मैं सुप्रीम कोर्ट चला जाऊंगा, क्योंकि आर्टिकल नंबर बत्तीस आपने दे रखा है। आ गई बात समझ में? तो इसका मतलब यह हुआ कि हमको जो आर्टिकल 19 में दिखाया गया है वास्तविकता में वैसा है नहीं, वास्तविकता में वैसा है नहीं, वास्तविकता में तो कुछ और ही मामला है। हमको दिखाया ऊपरी ऊपरी सरफेस गया है। हमें एक प्रकार से जब वो बस जा रही थी, जो मैंने आपको कहा था ना, आप सारी सवारियां बाहर खड़ी हैं और बस वाला आवाज लगा रहा है कि चलिए साहब प्राइवेट बस है, बढ़िया एसी वीडियो कोच बस है, इसमें बैठिए, ये करिए, हैं सर। वहां घुसने के बाद पता चला कि उस टिकट के नीचे लिखा था कंडीशन अप्लाई, उसके अंदर लिखा हुआ था condition apply, terms and condition apply. ये नहीं पता था सर हमें, ये तो चोट हो गई सर हमारे साथ। अंदर जाने के बाद वो कह रहा है कि नहीं एसी चलाऊंगा, ये तो मैंने कहा है, लेकिन एक ही घंटे चलाऊंगा। मैंने ये थोड़ी कहा था कि एसी पूरे दिन चलाऊंगा। है आपको फ्रंट सीट पर बैठने का मौका मिलेगा, लेकिन मैंने ये थोड़ी कहा था पूरे टाइम आप ही बैठोगे, बारी बारी से बैठोगे, हर व्यक्ति को बिठाऊंगा, पहले तेरा नंबर हो गया, चल तो पीछे चल, अब दूसरा नंबर आएगा वो बैठेगा। मैंने ये थोड़ी कहा था वन बाई वन बैठो, मैंने कहा था सबको सीट मिलेगी, मैंने ये थोड़ी कहा था पूरे सफर में मिलेगी। आजकल सरकार कुछ ऐसा ही कर रही है, उसने आर्टिकल इतनी गहराई से पढ़ लिए हैं, समझ लिए हैं कि वो उन आर्टिकल के बीच में, इसे कहते हैं रीड बिटवीन द लाइंस, कि चीज लिखी हुई है उसमें जो नहीं लिखा हुआ है वो पढ़ लेना।
खेला हो गया, खेलो हो वो। <laughs> आ गई बात समझ में? मैंने कहा था सबको सीट मिलेगी और मैंने फुल बस भर ली। सबको सीट मिलेगी तो फिर फुल बस में कैसे मिलेगी? बोले भाई बाकी जितने लोग बैठ लिए, खड़े हो जाओ अब अब औरों का नंबर है। आ गई बात समझ में? ये क्या है ये? ये इसका मतलब ये है कि हमको यहाँ पर ये समझना होगा कि हमारे आर्टिकल्स जो दिए हुए हैं वो एब्सोल्यूट नहीं है। वो क्या नहीं है? एब्सोल्यूट नहीं है। तो फिर क्या है? उनमें मेरे प्यारे साथियों रीजनेबल रेस्ट्रिक्शंस हैं। हमको दिए गए आर्टिकल्स में रीजनेबल रेस्ट्रिक्शंस हैं, यानी कि उनमें तार्किक रूप से कुछ प्रतिबंध लगाए गए हैं। उन प्रतिबंधों से परे कुछ भी नहीं है। अगर आपको लगता है कि आपको freedom of speech and expression है और आप इसके नाम पर एक ऐसा लेख लिख देते हैं जिससे पूरे देश के अंदर यह माहौल फैल जाए, क्या माहौल फैल जाए कि साहब कोरोना जो है वो एक दूसरे की तरफ देखने से हो रहा है। आपने इस सत्य को स्थापित कर दिया। बिल्कुल वैसे ही जैसे 5G से कोरोना फैल रहा है, इस सत्य को स्थापित करने में बहुतों ने दिमाग लगा दिया। मेरे कई बहुत अच्छे साथी, मतलब मैं आज भी इस बात पे रहा हूं, आज मेरे बहुत, मतलब जो कॉलेज का ग्रुप है जिसमें कई साथी मेरे आईएएस भी हैं, डॉक्टर्स भी हैं, उसमें ये मैसेज ट्रेंड कर रहा है कि यार 5G से मैसेज फैल रहा है, इसका कैसे इलाज किया जाए, क्योंकि फेक के आगे कौन बच सकता है। फेक न्यूज फैला दी, इस तरह से फैला दी कि इतनी मेजोरिटी में फैला दो कि सामने वाला कन्विंस हो जाए। क्योंकि असल में अल्टीमेट चीज क्या है, दो चार तर्क ऐसे दे दो। मैंने खुद ने फिर एक ऑडियो सुना जिसमें 5G से फैलाने वाले अपने पक्ष में प्रमाण ये दे रहे हैं कि पश्चिम बंगाल में क्यों नहीं फैला, क्योंकि वहां ट्रायल ही नहीं हुआ। <laughs> क्या किया जाए ऐसे लोगों का बताइए, हैं? फिर पहाड़ी इलाकों में क्यों नहीं फैला, क्योंकि वहां 5G का ट्रायल ही नहीं हुआ। उनके तर्क भी देख करके ऐसा लगता है कि यार वाकई में ये लोग बनाने से पहले भी गजब तरीके से कहानी को पहले ड्रॉ करते हैं, फिर डिसाइड करते हैं कैसे फैलानी है। तो भाई बात मुसीबत वाली है कि अगर आपकी वजह से देश में ऐसी पैनिक सिचुएशन बन जाए, कल को मान लो ये न्यूज इतनी ज्यादा फैला दी जाए कि 5G से कोरोना फैल रहा है कि लोग पता चल रहा है टावर तोड़ रहे हैं, हैं? मतलब लोग <laughs> हॉस्पिटल छोड़ो, टावर ढूंढ ढूंढ के तोड़ने लग रहे हैं। और दुनिया के दुश्मन देश तो चाहते ही हैं कि आप टावर टावर तोड़ो, आपकी इकोनॉमी दो मिनट में ठप हो जाए, पहले ही गरीबी में मारे जा रहे हो और पता चल रहा है टावर टूटने लग रहे हैं, लोग पत्थर फेंक रहे हैं, खींच खींच के मार रहे हैं, और फिर एक दूसरे को फोन पे कह और रहे हैं कि यार फोन नहीं लग रहा, भाई तूने तोड़ दिया टावर। मतलब उन्मादी भीड़ को कुछ भी कर सकते हो। तो ऐसी स्थिति में आपको रोकना होगा।
अब यही आपको समझना है कि ये रीजनेबल रेस्ट्रिक्शंस कहाँ लिखे हुए हैं। मैं फिर से किताब दिखा रहा हूँ, औचित्य तो नहीं है लेकिन फिर भी आपके विश्वास के लिए। इस किताब में आर्टिकल 19 के अंदर अब आपको यहाँ पर पॉइंट नंबर टू लिखा हुआ है। देखिए पहले पढ़िए 19 नंबर आर्टिकल, 19 नंबर के नीचे A B C D E लिखा हुआ है। आप जब 19 नंबर आर्टिकल पढ़ते हैं तो इस 19 नंबर आर्टिकल के अंदर मेरे प्यारे साथियों सबसे पहला जो पॉइंट नंबर वन लिखा हुआ है, मेरा कैमरा मुझे जूम करते करते हैंग हो गया है, रुकिए मैं आपको दिखाता हूं। देखिए ये 19 नंबर आर्टिकल है और ये 19 नंबर आर्टिकल में आप इधर देखिए वन नंबर पर आपको एक पॉइंट दिख रहा होगा, रेड लाइन जो खींच रखी है इसके ऊपर, इसको बोलते हैं आर्टिकल 19 का clause one, article 19 clause one, clear. Clause one के नीचे A B C D E F लिखा हुआ है, ई एफ क्या बोलते हैं, ई और जी लिखा हुआ है। ये क्या है? इन्हें बोलते हैं सब क्लॉज, यानी कि article number 19 clause one sub clause A, clear. मतलब इसको ऐसे पढ़िए आप, आर्टिकल 19, आर्टिकल 19 के अंदर क्लॉज 1, क्लॉज 1 ऐसे लिख दिया और sub clause A B C D ऐसे पढ़ा जाता है इसको। समझ में आ गया? तो बोला कैसे जाएगा? Article 19 clause 1 sub clause A ऐसे बोला जाएगा इसे। फिर आर्टिकल नंबर 19 सब क्लॉज 2, तो अब आप इधर देखिए आर्टिकल 19 सब क्लॉज 2 जो है वो नीचे लिखा हुआ है, इधर देखिए दिख गया होगा, जी के जस्ट नीचे लिखा हुआ है। अब जी के जस्ट नीचे लिखा हुआ है और ऊपर देखिए ए पर लिखा हुआ है to freedom of speech and expression, और इधर टू के आगे देखिए क्या लिखा हुआ है। अब मैं आपको पढ़ के सुनाता हूं इस चीज को, जिनको दिख गया कोई बात नहीं, लेकिन जिनको जिनको नहीं दिखा उनके लिए तो मैं बोल के सुना ही रहा हूं। लेकिन एक चीज होती है ना, किताब में मैंने भी देखा, मतलब भाई तूने देखा, बोले हाँ मैंने भी देखा, तो अपनी आँखों पर विश्वास होता है, तो मैं वो बात आपको सुना करके सुना रहा हूं। इसमें क्या लिखा हुआ है, nothing in sub clause A, which one, this one, 19 clause 1 sub clause A. तो article 19 clause 2 states that nothing in sub clause A, यानी कि इस सब क्लॉज के अंदर A of clause A one, देखिए ये लाइन पढ़िए, देखिए क्या लिखी हुई है, ये थोड़ी कानूनी भाषा है लेकिन सीख जाएँगे तो मजा आएगा, मजा आएगा। देखिए nothing in sub clause A of clause one, अगर दिख रहा हो तो जी के जस्ट नीचे टू लिखा हुआ है, वहाँ तक पढ़िए, ठीक है। अच्छा, फिर उसके आगे लिखा हुआ है और यही सबसे रोचक है, nothing in sub clause A of clause one shall affect the operation of any existing law.
यानी कि इसके अंदर कोई भी बात ऐसी नहीं होनी चाहिए जिसकी वजह से ऑलरेडी बना हुआ कोई भी नियम प्रभावित हो और prevent the state from making any law. यानी सब क्लॉज वन ए के अंदर जो स्पीच एंड एक्सप्रेशन लिखा हुआ है, ये कहीं ऐसा राइट ना बन जाए जिसकी वजह से सरकार को देश चलाने में दिक्कत आए, सरकार कोई राइट, कोई मतलब कानून बनाने जाए और पता चल रहा है कि वो कानून अटक गया, लोग आर्टिकल नंबर तेरह के तहत उस आर्टिकल को पकड़े, सुप्रीम कोर्ट ले गए, क्योंकि आर्टिकल तेरह ऑलरेडी कहता है कि सरकार कोई भी ऐसा प्रस्ताव, ऐसा कोई भी बिल, ऐसा कोई भी एक्ट नहीं ला सकती, ऐसा कोई भी अध्यादेश नहीं ला सकती जो कि पार्ट थ्री में दिए गए मूल अधिकारों को कम करता हो। तो भाई ऐसी स्थिति में तो आप अगर कुछ भी कानून बनाने लगे और आपने कहा, आपने कल को कहा कि भाई लोग फेसबुक पर कोई भी ऐसी पोस्ट नहीं डालेंगे जो अफवाह फैलाए, आप उठाए उस पोस्ट को सुप्रीम कोर्ट लेके पहुँच गए कि सुप्रीम कोर्ट महोदय आर्टिकल तेरह में ऐसा ऐसा लिखा हुआ है, आर्टिकल तेरह में लिखा हुआ है कि मेरे पास में ये अधिकार है कि आपको ऐसे अधिकारों की मतलब संरक्षण करना चाहिए जो मेरे मूल अधिकारों का उल्लंघन करते हो। सरकार ने कह दिया कि फेसबुक पर पोस्ट नहीं करना चाहिए। मुझे तो फेसबुक पर बहुत बढ़िया बढ़िया फोटो डालनी थी जिन्हें देख करके मेरे मित्र खुश हो जाते हैं। फिर तो बोले ऐसी स्थिति में मुझे क्यों रोका जा रहा है? तो भाई ऐसी स्थिति में यहाँ पर साफ साफ मेंशन है, क्या लिखा हुआ है, और prevent the state from making any law in so far as such law impose reasonable restrictions on the exercise of the right conferred by the said subclause in the interest of sovereignty and integrity of India. मतलब देश की संप्रभुता, संप्रभुता मतलब आपकी किसी हरकत की वजह से हम देश के गुलाम ना बन जाएँ, किसी दूसरे देश के गुलाम ना बन जाएँ। पता चले कि आप फाइव जी की इतनी अफवाह फैला दिए कि पता चल रहा है कि चाइना से गुलामी मिल गई हमें, दहेज में मिल गई कि भाई चाइना वाले कह रहे हैं कि हो गया तुम्हारा काम, अब आएगा हुआवे, तुम्हारी सारी चीजें समेट के ले जाएगा। मतलब आपकी हरकतों से ऐसा ना हो जाए। और मैं आपको बता रहा हूँ साथियों, ये फाइव जी वाली न्यूज जितनी भी स्प्रेड हो रही है, हो सकता है सरकार थोड़े दिन में फिर ये आदेश दे दे कि फाइव जी के सारे मैसेज डिलीट कर दिए जाएँ। आ गई बात समझ में? और सुनिए साथियों, एंड इंटीग्रिटी ऑफ इंडिया, यानी कि आपकी हरकतों से ऐसा ना हो जाए कि देश के अंदर संप्रभुता को खतरा पहुँचे और देश की एकता को खतरा पहुँचे। पता चले आपकी वजह से ऐसा उन्माद फैल गया। क्या कारण होता है कि बहुत सारे ऐसे राजनेताओं को जो कि भड़काऊ बयान देते हैं उन्हें पुलिस गिरफ्तार कर लेती है। वो तो अपने कह सकते हैं कि मैं तो मेरा फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन और स्पीच दे रहा था, मुझे क्यों गिरफ्तार किया गया? क्योंकि आपकी वजह से देश की अखंडता को खतरा है, इसलिए आपको पकड़ा जा रहा है। The security of the state देश की सुरक्षा को आपकी वजह से खतरा हो जाए। Friendly relation with foreign state, आपकी वजह से विदेशी संबंध खराब हो जाएँ, जैसा कि हम लोगों ने गंध मचाई थी। हमने जितनी ओली की मूवी बनाई है हमारे देश में, उतनी शायद कहीं ना बनी होगी। ओली इतना फ़ेमस नेपाल में नहीं होगा जितना हमारे यहाँ पर है। हमने उसकी ओली की कहानी बना दी भैया चाइना वाली एक मैडम के साथ में, और हमारे बड़े बड़े दिग्गज जो पत्रकार हैं वो इसके अंदर प्रसिद्ध थे। ऐसी ऐसी कहानियाँ बनाई कि ओली के साथ हमारे संबंध खराब हो गए, ओली ने रिश्ते तोड़ लिया, अरे चल क्या रहा है, मतलब कुछ भी बना रहे हो। आपके यहाँ पर मीडिया हाउसेज जो काम कर रही हैं, ऐसी स्थिति में आपको पता होना चाहिए कि भारतीय मीडिया को नेपाल में बैन कर दिया गया, ठीक है। अच्छा, तो ऐसी स्थिति में हमारे विदेशी देशों के साथ संबंध खराब नहीं होने चाहिए, पब्लिक ऑर्डर नहीं बिगड़ना चाहिए, यानी जो डिसिप्लिन है, जो पुलिस के साथ व्यवसाय हो रहा है वो नहीं बिगड़ना चाहिए। डिसेंसी और मॉरलिटी और in relation of contempt of court, ऐसी कोई भी बात आप मत बोल दीजिएगा जिसकी वजह से कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट हो जाए। इसी कारण से प्रशांत भूषण को एक रुपए का जुर्माना सहन करना पड़ा था। आपको बात समझ में आ रही है? कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट में प्रशांत भूषण ने जब ये बोला कि जस्टिस बोबड़े तो भैया हार्ले डेविडसन की सवारी कर रहे हैं और दुनिया को लॉकडाउन में डलवा रखा है, तो ऐसी स्थिति में उनके ऊपर कंटेम्प्ट लगा। क्यों? क्योंकि उन्होंने कोर्ट की अवमानना करी थी, कोर्ट के खिलाफ टिप्पणी करी थी। आप कुछ भी नहीं बोल सकते हैं, मतलब बोल सकते हैं लेकिन कुछ भी ये अलाउड नहीं है, ठीक है। इसके अलावा defamation and incitement of an to to an offence, आप ऐसा नहीं कर सकते कि आप किसी को अपने निज हित के लिए किसी को डिफेम करने लग जाएँ। जैसे आपको यदि मालूम हो तो देश में जब मोदी जी का शासन नहीं था तो मोदी जी को बहुत सारी पॉलिटिकल पार्टी तरह तरह के नामों से पुकारा करती थी। वो नाम लेना भी फिलहाल के लिए एक डिफेमेशन काउंट किया जा सकता है, इसलिए मैं नहीं लूँगा। तो नाम से पुकारा करती थी कि ये तो यों है, ये तो यों है, वो डिफेमेशन था और उसके ऊपर सजा का प्रावधान है। अगर वो मानहानि का केस लगा देते हैं तो इसके ऊपर सजा का प्रावधान है। आप ये नहीं बोल सकते कि मेरे पास freedom of speech and expression है, जी नहीं। क्या आपको मेरी बात समझ में आ गई? तो कहने का अर्थ क्या है? कहने का अर्थ है मेरे प्यारे साथियों कि हमारे यहाँ पर आर्टिकल 19 वन में जो लाइन लिखी हुई है वो छोटी सी है, इतनी सी लाइट लाइन लिखी हुई है, the freedom of speech and expression. हम सोच के खुश हो जाते हैं, वाह भाई वाह, मजा ही आ गया, इतनी सारी फ्रीडम हमको दे दी गई, मजा आ गया। और नीचे ही जब हम खोल के देखते हैं तो भाई जो सब क्लॉज टू के अंदर बातें लिखी हैं, क्लॉज टू के अंदर बातें लिखी हैं वो पाँच लाइन की हैं, यानी कि पॉइंट नंबर ए तो एक लाइन का है और जो टू नंबर सब क्लॉज है वो भैया पाँच लाइन का है। क्या आपको मेरी बात समझ में आ गई? क्या आपको मेरी बात समझ में आ गई? मतलब एक पॉइंट के पीछे जो रीजनेबल रेस्ट्रिक्शंस दिए वो पेज भर के दिए।
ऐसे ही आपका सब क्लॉज टू पढ़ लीजिए। उस सब क्लॉज टू के लिए जो देखिए यहाँ पर जो ये लिखा हुआ ना, सब क्लॉज बी लिखा हुआ है, असेंबली। अब देखिए इधर आपने टू पढ़ा, अब इधर देखिए नंबर थ्री लिखा हुआ है। एग्जैक्टली जो ए वाले के लिए ऊपर लिखा हुआ था nothing in sub clause A, ऐसे इसमें देखिए nothing in sub clause B, ऐसे ही फोर में थ्री में थ्री के बाद थ्री में चलिए, थ्री के बाद फोर में चलिए, सब क्लॉज सी, ऐसे ही सारे सब क्लॉज देख लीजिए आप, शायद आपको दिख जाए। पाँच नंबर पर देखिए, छह नंबर पर देखिए, सारे सब क्लॉज के लिए मैं केवल आपको यह दिखाना चाह रहा हूँ कि हर सब क्लॉज के लिए रीजनेबल रेस्ट्रिक्शंस दिए हुए हैं, पढ़ाना नहीं चाह रहा हूँ। आ गई बात समझ में? मतलब हम केवल ऊपर वाला पढ़ें, हम केवल ऊपर वाला पढ़ें, ये हमारी गुस्ताखी है साथियों। असल में तो जो सब क्लॉज नीचे लिखे हुए हैं, अब आप कह रहे हैं कि सर पढ़ा दीजिए। मजेदार बात बताऊँ, सेम लाइन कॉपी पेस्ट की गई है क्लॉज टू में, क्लॉज थ्री में, क्लॉज फोर में, क्लॉज फाइव में, सब जगह एक ही लाइन है। और क्या है? Integrity, sovereignty, public order, security, ये चीजें नहीं टूटनी चाहिए। यानी कि अगर आपने क्लॉज टू पढ़ लिया तो लगभग आपने सब कुछ पढ़ लिया। आ गई बात समझ में? अब मजा आया आप लोगों को फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन पाके? बोलिए जी, क्या आप लोगों को अब प्रॉपर आनंद आया? फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन आपको मिल गया है? उम्मीद है आप सभी लोग अपनी फ्रीडम पाकर के बहुत खुश होंगे। क्लियर? चलिए बढ़े आगे। आर्टिकल 19 समाप्त। देखिए साथियों, ऐसी बात है ना कि मैं आर्टिकल 19 जो है अपने यूपीएससी वाले बैच के अंदर शायद तीन दिन तक पढ़ाया हूं। इसमें केसेस भी पढ़े हैं हमने, है ना। और यूपीएससी में आपको पता होना चाहिए तैयारी करते समय केवल आर्टिकल ये सॉरी पार्ट थ्री और पार्ट फोर, बस इनको पढ़ाने के लिए टीचर्स की आवश्यकता होती है। बाकी तो सारे पार्ट बच्चे खुद ही पढ़ सकते हैं। अभी भी मैंने यूपीएससी लेवल टच नहीं किया है। केवल पार्ट थ्री और पार्ट फोर पढ़ाने के लिए टीचर्स की आवश्यकता होती है। दिल्ली की जितनी भी प्रमुख संस्थान हैं इंग्लिश मीडियम के अंदर, अंदर जो हैं, जो ऑफलाइन कोचिंग्स के लिए जानी जाती हैं, उनके अंदर केवल पार्ट थ्री और पार्ट फोर पढ़ाने वाले जो टीचर है ना, उनके लिए ही क्लासेस लगती हैं। उसके बाद तो बच्चे को कह दिया जाता है कि ये चैप्टर जाना, लक्ष्मीकांत में लिखा हुआ है, पढ़ लेना। इंग्लिश मीडियम वालों की बात कर रहा हूं मैं। मेजर खेला पार्ट थ्री और पार्ट फोर में ही है, क्योंकि भारत पूरा चल ही इन दो पार्ट से रहा है, पार्ट थ्री और पार्ट फोर। बाकी सब फर्जीवाड़ा है। पार्ट थ्री बोले तो मूल अधिकार, पार्ट फोर बोले तो डीपीएसपी। ये दो चीजें अगर एक अच्छे एस्पिरेंट को समझ में आ जाती हैं, एक भारत के नागरिक को समझ में आ जाती है ना, तो उसका लगभग सारा काम हो जाता है।
क्लियर? क्लियर? चलिए आगे बढ़ते हैं मेरे प्यारे साथियों, पार्ट ट्वेंटी, अनुच्छेद नंबर ट्वेंटी पर चलते हैं। अब एक विद्यार्थी कह रहे हैं कि सर कंगना का ट्विटर अकाउंट क्यों सस्पेंड हुआ? <laughs> मुझे नहीं पता दोस्त। हाँ जी, अनुच्छेद ट्वेंटी पर चलते हैं, आगे साथियों बात करते हैं। अपराधों के लिए सजा के संबंध में संरक्षण। देखिए मैं इस लाइन को यहाँ से तो पढ़ ही रहा हूँ और उसके अलावा जो है मैं यहाँ से भी आपको पढ़ूँगा, यानी कि मूल किताब में से भी पढ़ूँगा, बेयर एक्ट में से भी पढ़ूँगा। इसमें लिखा हुआ है article 20 provide protection against arbitrary and excessive punishment to any person who commit an offence. This article can not be suspended even during an emergency in operation under article in 359. तीन सौ बावन नंबर आर्टिकल जो होता है जिसके थ्रू नेशनल इमरजेंसी आती है, 356 के थ्रू आप लोग राष्ट्रपति शासन पढ़ते हैं, 360 के थ्रू फाइनेंशियल इमरजेंसी पढ़ते हैं। आर्टिकल तीन सौ बावन जो है वो सेल्फ इंप्लीमेंट्री होता है, तीन सौ अट्ठावन को साथ में लेके आता है। तीन सौ उनसठ आपको लगाना पड़ता है। तीन सौ उनसठ के तहत ये लिखा हुआ है कि आर्टिकल 20 को आप नहीं छीन सकते। आर्टिकल 20 में ऐसा है क्या जिसको नहीं छीनने की बात की गई है? आर्टिकल 20 और 21 ऐसा है क्या? आइए अब मैं बात बताता हूं। मेरे प्यारे साथियों, यहाँ पर अब आप लोगों को आर्टिकल नंबर 20 जो है वो पढ़ के सुनना होगा और इससे आज ही आप में बहुत कॉन्फिडेंस आ जाएगा। आज ही आप में बहुत सारा कॉन्फिडेंस आ जाएगा। आपको लगेगा अरे भाई साहब अब तो पुलिस वालों के सामने से यूँ निकलेंगे, जूम, है ना। चलिए <laughs> चलिए आर्टिकल नंबर 20 पढ़ते हैं, सुनते हैं जरा ध्यान से। आर्टिकल 20 लिखा हुआ है साथियों, ध्यान से सुनिएगा। Protection in respect of conviction for offence. मैं बोल के सुना रहा हूँ, आप लोगों के मतलब की बात है, जितनी है उतनी मैं सुना दे रहा हूँ, बाद में जो भी चीजें होंगी वो मैं आपको अलग से बोल के सुनाऊँगा। आप लोगों को तो केवल इतना समझना चाहिए, अपराधों के लिए सजा के संबंध में संरक्षण दे रखा है आर्टिकल 20 में, इतना है। लेकिन देखिए कुछ चीजें टीचर अपनी खुशी के लिए भी पढ़ाता है, और विशेष रूप से मेरा जैसा अगर कोई टीचर हो तो मैं ये आपके लिए नहीं, मैं मेरे लिए पढ़ा रहा हूँ, क्योंकि मुझे मजा आता है इन चीजों को पढ़ के। और मेरा जी के पढ़ाना भी जो है वो खुद की खुशी के लिए ज्यादा है, आपसे ज्यादा मेरी खुशी के लिए है, क्योंकि मैं जी के अभी मतलब मुश्किल से पढ़ाते हुए डेढ़ साल हुआ है मेरे को भाई, देखो सच्चाई तो ये है, ठीक है। अब दो साल हो जाएगा जी के पढ़ाते हुए, मतलब अब जुलाई में जो है ना, एक जुलाई को दो साल हो जाएगा। उससे पहले मैंने जीके का जी भी नहीं पढ़ाया था, और मुझे मजा आता है इसलिए मैं आपको भाई साहब मजे दिला रहा हूँ। पढ़ा खूब है मैंने जीके, मैंने लगातार तीन चार साल जीके पढ़ा है, पढ़ करके लास्ट डेढ़ दो साल से पढ़ा रहा हूँ। इससे पहले मैं साइंस केमिस्ट्री पढ़ाया करता था और ठीक ठाक लेवल पे पढ़ाता था।
हाँ, बंसल क्लासेस कोटा के अंदर पढ़ाया करता था। मैं क्या खा रहा हूं, आप भी खा सकते हैं, दवाई है, विटामिन सी एक्चुअली। सुनिए, वो मेरा थोड़ा सा गला इन्फेक्शन का हो रहा है। सुनिए साथियों, protection in respect to conviction for offence, पहला पर्सन, पहला पॉइंट सुने। अरे भैया, एक विद्यार्थी जो है वो हमसे पढ़े हुए भी हैं क्या? शुभम यदुवंशी लिख रहे हैं कि मैंने पढ़ा है आपसे, ये देखिए। चलिए, हाँ सर, साथियों सुनिए, no person shall be convicted of any offence except for violation of a law in force at the time of commission of act charged as an offence, nor be subjected to a penalty greater than that which might have been inflicted under the law in force at the time of commission of the offense. मतलब क्या है? मतलब सिंपल है, मजे लो। जल में घुलनशील विटामिन सी। हाँ जी, सुनिए साथियों, किसी भी व्यक्ति को एक ऐसे अपराध की सजा नहीं दी जा सकती जिसके लिए कानून था ही नहीं। मजेदार बात है ये, दोबारा सुनिए, किसी व्यक्ति को ऐसे अपराध की सजा दी ही नहीं जा सकती जिसके लिए कानून था ही नहीं। जैसे अब आप में से कई लोग कहेंगे ऐसा कहां होता है सर, हमारी आईपीसी के अंदर तो हर चीज लिखी हुई है। अच्छा, आपकी आईपीसी के अंदर लिखा हुआ है कि अगर कोई आपको स्पैम भेजे, आपको मतलब, अ, स्टैक करे, आपको स्टॉकिंग करे, आपको फेसबुक पे हर बार कुछ ना कुछ अपशब्द लिख करके भेजे, आपके अंदर व्हाट्सएप पर बहुत अश-, अश्लील मैसेज भेजे, आपको टेलीग्राम पर घसीटे कुछ गं-, अनसंट लिखे, ये लिखा हुआ है क्या आईपीसी के अंदर? मतलब लॉर्ड मैकाले ना हुए, लॉर्ड वाकई में लॉर्ड हो गए। गजब बात करते हो यार, आईपीसी में नहीं था भाई ये सब। तो फिर तो आईपीसी में नहीं था तो फिर बाकी आ कैसे गया? तब ध्यान से सुन लीजिए, इसका मतलब ऑनलाइन फ्रॉडबाजी होने लगी, लोग एक दूसरे को इस तरह की असली चीजें भेजने लगे, तो फिर कानून की आवश्यकता बनी। वर्तमान में साइबर अधिनियम है, IT act है, जिसकी धारा नाइन, सिक्सटी नाइन ए के तहत आज सभा का प्रावधान है। तो फिर तो जो पुराने लोग थे उनको आप ये कह करके सजा नहीं दे सकते कि सुन बेटा इधर आ, अब मेरी सरकार आ गई है, वर्ष 2014 में तुमने इस प्रकार की अभद्र टिप्पणी की थी, अब मैं सरकार में हूं 2015 में, तुमको इस कानून के तहत जेल भेज रहा हूं, जा अब कुछ ऐश करके आ।
क्या आपको मेरी बात समझ में आ गई? अरे कोई सी भी सरकार ले लो, मैं तो बोल रहा हूँ आपको कहानी सुनाने के लिए। ऐसा होता नहीं है, फ़िल्मों में होता है, ये वास्तविकता में नहीं है। आप किसी भी व्यक्ति को उसके अपराध की सजा नहीं दे सकते। अच्छा चलिए मैं आपको दूसरा उदाहरण देता हूँ, आपका प्रैक्टिकल उदाहरण देता हूँ। आप सोचेंगे कि ऐसा होता है क्या?